असलाम अलेकम स्टूडेंट इस में दंजील एमद और वाचिंग मीबदे चनल दंजील एमद मैथ लेक्षर सिरीज स्टूडेंट्स के पिके मैथमेटिक्स के ओपर हमारी जो सिरीज चल रही हाँ चल उसमें exercise 2.2 के ओपर हमारी last discussion हुई थी last lecture के अंदर हमने exercise 2.2 के ओपर कलाम किया था कि exercise 2.2 मैंसे question number 1 and question number 2 आज निशालला आगे इसी lecture को proceed करके question number 3 पे आएंगे और देख देहें कि उसमें क्या है तो question number 3 में जो है प्रूदेट मेन कि ये प्रूदेट वाली बाते है शोदेट साबित करो इसमें बड़ा मज़ा भी आते हैं इसमें कोई जोड़ भी नहीं होता ना इसमें जो साबित करना होते हैं हमें करना होता है तो ऐसे question मुझे तो बड़े अच्छे लगते हैं तो students let me get started question number 3 प्रूदेट इसका जो पहला पार्ट है वही मैं आपको बताता हूँ वह पहला पार्ट क्या है वह है 1 प्लस 2 omega into 1 प्लस 2 omega square यह है 1 minus omega minus omega square into 1 minus omega minus omega square which is equal to 6 ठीक है 6 के बड़ावर है हाँ बिल्लकुल students अब गोर करें किसको हम कैसे simplify करते हैं कैसे proof करते हैं थाबित करते हैं तो अगर आप गोर करें इसमें एक LHS है कुछ रहे हैं कि यह जो है हाँ मैं सभी कर रहो हुज़ा है यह RHS हैं और इसमें यह LHS है तो मैं क्या करूगा या तुम्हे नहीं आरेचस को उटा कि LHS को मैं थापित करूग या फिर LHS को उटा कि LHS को साबित करूग लेकिन अगर आप ने रुटा है तो फिर घरक हो जाँगा है ऐसा नहीं करूगे वो भी मुम्किन है लेकिन वो तोनजा मुश्किल है आपको तोना मुश्किल पड़ेगा और यह बहुत सिंपल है कि आप LHS को उठाए और RHS को साबिद करें तो गवर करें आप किया करों ऐसा करें आप solution इसको taking LHS मैं LHS को उठाता हूं और LHS को जब मैं उठाओ तो मैं ऐसा करता हूं कि इन दोनों को मैं आपस में multiply करता हूं तो गवर करें 1 1 0 1 plus 1 2 omega square 2 omega square अब 2 omega की बारी है ना इसको 1 से multiply करो तो 2 omega इसको 2 omega square से multiply करो तो 4 omega क्यों सही है दोनों की production मेरे पास में यहां गया अब यहां पर माइनस को मैं कावन करूं तो यह omega plus omega square बन जाएगा ठीक है और यहां पर इसको मैं तोड़ा सा bracket भी चेंज करूं तो यहां जाएगा अब गोर करें इसमें मैं क्या करता हूं 1 प्लस यहा omega plus 1 बच जाएगा और plus यहां 4 और omega cube तो 1 के बराबर है तो यहां पर मैं ब्रेकट चेंज करूं और यह क्या आगया ठीक है तो यह भी आपको पता है अब यहां पे आप गोर करें 1 minus 1 के बराबर है तो इसकी जगह मैंने लेगा minus 1 अब गोर करें 1 plus 2 omega और इसकी जगह मैं कराबर है तो minus omega square मैंने इसकी जगह लिख दिया सही है आपको समझ आ रहे है ना मुश्किल नहीं है और plus 4104 तो यह तो यह आगया अब आगे क्या है 1 minus minus plus 1 टीक है तो बस यह तो प्रेकर ज़रूर इतनी 1 plus 1 यहां पे आगया 2 को मैंने यहां पे लेगा 1 अपनी जगह पे plus 2 इसको मैं क्या करूँ ऐसा करोंगा plus minus minus and 2102 and omega omega cube ठीक है and plus 4 चाहर 2 1045 minus 2 और omega cube किसी के बराबर है 1 के बराबर है तो बस लेकने की जुरूरत भी नहीं लेके चलो 5 minus 2102 2 5 से 2 3 and 3206 तो यही में आपको बोला था कि मैं LHS को मैं उठाऊंगा और इससे मैं RHS को ही बनाऊंगा तो आप देख रहे हैं इसे क्या गया RHS तो अब इसके बाद क्या करते हैं इसके बाद जो दूसरा क्वेशन है उसी को भी करते हैं और वह यह है कि मैंनस one plus iota अंडर O Chin, whole the power four a whole power four, तो यह क्या है और दूसरा, और यह 512 omega square के बरबर ने, 512 omega square, यह ही 512 omega square के बरबर है इसमें दूसरा पार्ट जो है, question two ka three ka दूसरा part minus one plus iota अंडर O Chin, minus one plus iota अंडर O Chin, and whole power में क्या है 4 और फिर दूसरा क्या है माइनस वन माइनस अयोटा अंडरूर ट्री और होल पावर में क्या है फाइफ और यह बराबर है फाइफ वन नई पंसव बारा 512 कैसे लिखा जाता है फाइफ वन टो ओमेगा स्क्वेर इसी के बराबर है तो इसको मैं साविट करूँगा तो अगेर वाली बात क्या टेकिंग लेचेस को मैं उटाऊंगा अरेचेस को साविट करूँगा जब आप लेचेस को अटाते हैं तो देखते हैं क्या बनता है अच्छा यहां पर भी आपको एक चीज़का पता है कि ओमेगा किसी के बराबर है यहां पे अगर मैं लिख दूँदे के ओमेगा बराबर है माइनस वन प्लस आयोटा अंडरूट 3 डिवाड़ बई 2 इसी के बराबर है तो यह तो अगर इधर यहां पे डिवाड़ हो ना तो इधर लागी इसको मल्लिप्लाइब कर तो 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 ओमेगा बन जाएगा तो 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 ओमेगा माइनस वन प्लस आयोट तो देखें आप गोर करें ना, मैनस 1 प्लस आयोटा अंडर रूट 3, मैनस 1 प्लस आयोटा अंडर रूट 3, इसकी जगह मैं लेकूंगा टू उमेगा, सब्सक्राइब यह है, टू उमेगा इसकी जगह मैंने लेका, तो एन 2 पावर 4 अपनी जगह, और यह क्या है इसके जगा मैं लिखूंगा 2 omega square दूबार इसके लिए भी वही बार कि आप क्या करें के omega square बरावर है minus 1 minus iota under root 3 divided by 2 वो जो 2 नीचे होगा इसको इदा लाकी multiply कर दो तो 2 omega square बन जाएगा तो क्या करें अब 2 to the power 4 16 और omega to the power 4 अब यह क्या है एक तो यह आगिया अचा दूसरा 2 to the power 5 कितना बनता है 32 बनता है ओमेगा 2 to the power 5 तूजर 10 बन जाएगा ठीक है अब 16 and 2 to the multiply करो 16 to 512 और यह omega to the power तो यह omega 14 बन जाएगा तो देके 512 omega square कर दो तो दूसरा omega 12 कर दो तो देके 512 omega square और omega 12 से 1 ही आएगा तो 1 बस लिखने की जरूर नहीं कि मीर के omega cube to the power 4 जवाब करोगे से पहले के question है हमने कर दिया तो 512 omega square और यह क्या है यह है RHS थाबित हो गया तो इसके बाद में जो last आखिर question है उसको भी करते हैं तो उसको मैं कैसे करूंगा वो भी करते हैं पर इसके बाद लेक्टर बाइंड़ आफ यह हमारा ताब इसको भी में रफ करूंगा बस आपन question 4 show that x cube minus y cube is equal to यह है question number 4 यह है x cube minus y cube which is equal to यह क्या है x minus y into x minus x minus y यह है कैने की कुछ और है हाँ y है into यह क्या है x minus omega y x minus omega y और पर आगे क्या है into x minus omega square y into x minus omega square y यह है which is equal to आगे क्या बराबर है नहीं बस यही तो है ना तो क्या करें है again हमारे पास एक LHS है दूसरा RHS है और इसको मुझे साबित करना है तो मैं क्या करूंगा अब solution taking RHS इस अब क्या करते है हम RHS को लेते हैं RHS को जब हम लेते हैं गवर करें x minus y तो अपनी जगह पे यहाँ पे इन दोरों को मैं आपस में multiply करते हूँ x x are तो यह x square आ जाएगा minus यह omega square और xy बन जाएगा अब इसको अंदर multiply करो तो यह minus omega x y बन जाएगा minus minus plus और यह omega cube और y square बन जाएगा दोनों को आपस में मैंने multiply किया अब x minus y तो अपनी जगह पे यहाँ पे देगे और करें x square minus यहाँ मैंसे अगर मैं xy को common करूँ तो जब xy को मैं common करूँ और बलकि मैं ऐसा करूँगा कि जो मैं common लेता हूँ मैं back पे लेता हूँ यहाँ पर मैं करता हूँ ठीक है तो यहाँ पे माइनस भी common हुआ तो यहाँ पे omega square बच जाए अच्छा एक और काम भी करूँ omega square नहीं बस omega square और यह plus omega बच जाएगा omega यह बन गया अब plus omega cube 1 के बराबर है और चले एक 1 मैं लेकूँँगा ठीक है तो गोर करें एक सम माइनस y यहाँ पे x square माइनस यह जो है यह तो बराबर है माइनस 1 के और एक समय अपनी जगह पे और plus y square 1 जा y square तो देखें एक समय माइनस y into यह x square माइनस माइनस प्लस xy इसकों अदर मंटिप्लाइ करो और y square अब गोर करें a minus b into a square plus ab plus b square a कि सिसके बराबर है यह a cube plus b cube minus b cube के बराबर है तो यह बराबर है a cube minus b cube students अगर आप गोर करें तो मैंने RHS को उटाया था और LHS सबित हुआ a cube minus b cube a cube minus b cube यह भी clear हो गया अब इसके बाद में जो question है वो क्या है आप गोर करें students screenshot लेना है या नहीं लेना है पता नहीं कैसे study करते हैं अच्छा इसके बाद में जो question है वो यह है but not least 1 plus omega into 1 plus omega square into 1 plus omega 2 power 4 into 1 plus omega 2 power 8 is equal to 1 यह 1 के बराबर है तो यह क्या है question number 4 का आखिरी part है तीसरा part है कि नहीं दूसरा part है दूसरा part इसमें क्या है 1 plus omega 1 plus omega into दूसरा क्या है into 1 plus omega square 1 plus omega square into 1 plus omega to the power 4 4 था ना into 1 plus omega to the power 8 1 plus omega to the power 8 और which is equal to 1 1 के बराबर है तो क्या करें again where you are taking LHS आप LHS code आये इन दोनों को पहले multiply करते हैं तो क्या करें 1 1 0 1 plus omega square plus omega 1 0 omega plus omega q बन जाएगा यह बन गया omega q अचा इसको multiply करते हैं 1 1 0 1 plus अचा इसको अभी multiply नहीं करते हैं तोड़ा से इसको असा करते हैं इसको अगर में ओमेगा और omega q करते हैं इसको प्लस omega इसको अगर में omega square और omega to power 4 नहीं 6 करते हैं तो गोर करें यह one plus, यह जो है यह this one omega square plus omega यह तो आपको पता है कि यह बरावर है माईनस 1 के है तो इसके gdzie में लेका minus one plus यह omega q1 के बरावर है तो इसके जगह म《ईने 1 लेका और यहाँ पर गूर करें 1 plus omega yeah here omega q корती have a this square do omega q Dr. तो यहाँ पर 2 कर दो ढूरू हैं? तो 1 यह क्या है? प्लस माइनस 1. ठीक हो, प्लस 1. यहां गया? 1 प्लस उमेगा, 1 जब उमेगा, एंडो. यह अगर हैं भोर करें, तो माइनस उमेगा. और यह तो 1 के बरावर है, 1 की पावर 2. तो यह बस कैंसल कर दो यह पे सराफ 1 आगया यहां पे 1 प्लस OMEGA हमारे पास बराबर है माइनस OMEGA स्कूर इस ही के बराबर है और यह माइनस OMEGA बच गया 1 की पावर टू में तो 1 ही आता है ना अचा 1 बस यहां पे 1 लिखने की जरूर दी अब माइनस माइनस प्लस और omega cube और omega cube बराबर है 1 के आपने देगा जो आखिर क्वेस्टन था वो भी हमने उसी तरह किया जो करना चाहिए था इसके बात में जो आगे इंशालला बस टाइम अभी खतम होगा इंशालला बाकी जो question रहते हैं, बाकी जो exercise रहती हैं, वो इंशालला कल करेंगे, पर देखिंगे, अगर जिन की रही तो मैं उमीद करता हूँ कि आज का lecture भी आप लोगों ने enjoy क्या होगा, और अगर आपको कोई question, कोई सवाल है, जो भी आपका question है, तो आप मुझसे पूछ लिया करें, comment section में इंशालला, मैं आपको बताया करूँगा, आपका जो भी question होगा, वो इंशालला एक knowledge किया जाएगा, ज